JS Education online channel पे मैं जितेंद्र सिंह आपका स्वागत करता हूं। आज की हमारी कक्षा में शैक्षिक मूल्यांकन में हम चर्चा करेंगे मापन के स्तर और मापन के प्रकार पर। तो ये टॉपिक आपका टेट, सी टेट, रीट, इसके अलावा आपका बीएड के सेकंड यानी सेकंड ईयर के बीएड के जो सिलेबस है उसमें दिया हुआ है और डीएलएड के थर्ड सेमेस्टर में। तो यहाँ से जो शैक्षिक मापन और मूल्यांकन आपका जो आता है आपका टेट में, सी टेट में, बीएड और डीएलएड सभी जो आपकी परीक्षाएं हैं उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो आज का हमारी क्लास में रहने वाला है मापन के स्तर और मापन के प्रकार पर हम मुख्य रूप से चर्चा करेंगे। इसी पे आज हमारी क्लास रहने वाली है, मापन के प्रकार समझेंगे और मापन के स्तर। तो आइए सबसे शुरू जो सबसे जो मुख्य रूप से यहाँ से एक क्वेश्चन मिलता है मापन के स्तर पर, इस पर हम चर्चा करते हैं। मापन के स्तर, मापन के स्तर को जो सबसे पहले इसकी अवधारणा लाए थे वो लाए थे आपके स्टेनले स्मिथ स्टीवेंस ने। यानी स्टेनले स्मिथ स्टीवेंस जो एक मनोवैज्ञानिक हैं, उन्होंने 1946 में जो है अपने लेख में जो लिखा था, उस लेख का नाम था उनके on the theory of scale of measurement. इस लेख में उन्होंने मापन के जो है चार श्रेणियों में बांटा था, मापन को चार श्रेणियों में बांटा। यहाँ पर पहली उनकी श्रेणी थी नामित मापन यानी नो नॉमिनल मेजरमेंट, और दूसरी उनकी श्रेणी थी क्रमिक मापन यानी ऑर्डिनल मेजरमेंट, और तीसरी श्रेणी थी आंतरिक मापन यानी इंटरवल मेजरमेंट। आंतरिक को कुछ किताबों में अंतराल मापन ही भी कहते हैं। तो इसके अलावा आपका आता है अनुपातिक मापन यानी रेशियो मेजरमेंट। तो ये चार प्रकार के मापन आपके उन्होंने स्टेनले स्मिथ ने बताए हैं। इन पर हम एक एक कर कर चर्चा करते हैं। सबसे पहला है आपका नॉमित मापन यानी नॉमिनल मेजरमेंट। इसमें हम देखते हैं इन इनमें व्यक्तियों अथवा घटनाओं को किसी गुण या विशेषता के आधार पर कोई नाम, शब्द या अंक या संकेत प्रदान कर दिया जाता है। जो नॉमिनित नॉमित मापन होता है आपका, नॉमित मापन में जो क्या होता है, नॉमिनल मेजरमेंट में कोई व्यक्तियों का समूह है या कोई घटना है तो उस समूह या घटना को हम क्या करेंगे, किसी नाम से या किसी आ, संकेत से या किसी अंक से हम प्रदर्शित कर देंगे, तो वो क्या होता है आपका नॉमित मापन होता है। जैसे कोई कक्षा है और उस कक्षा में बहुत सारे बच्चे हैं और बच्चों में जो है हमने देखा कि लड़के और लड़कियां हैं, तो लड़कों और लड़कियों को हमने अलग अलग बांट दिया, ये लड़के हो गए और ये क्या हो गया, लड़कियां हो गई, लड़कियां हो गई। तो ये हमने जो है इन दोनों ग्रुपों का नाम क्या रख दिया, इनके जो है विशेषता के आधार पे जो है हमने दो ग्रुप में बांट दिया और उनको जो है एक ग्रुप को कह दिया हमने लड़कों का ग्रुप और एक ग्रुप को कह दिया हमने लड़कियों का ग्रुप। तो इन दोनों को जो है हमने उनकी विशेषताओं के आधार पर नाम दे दिया यहाँ पर। तो किसी समूह को हम जब उनकी गुणों के आधार पर, उनकी विशेषताओं के आधार पर बांटते हैं, उस समूह को जो है हम नाम दे देते हैं उस समूह की विशेषता के आधार पर, यानी केवल हम नाम देने का काम करते हैं, संकेत देने का काम करते हैं, तो वहां पर जो होता है नामित मापन होता है। नामित इसके जहां पर हम नाम से किसी समूह को संबोधित करते हैं। इसके इसकी जो अन्य विशेषता है इस पर देखते हैं, इसमें कोई क्रम या संबंध अंतर्निहित नहीं नहीं होता, यानी इनका कोई क्रम नहीं होता, ना इनमें कोई संबंध होता है। एक गुणात्मक मापन है, यानी कि इस मापन को हम जो है किसी समूह के गुणों के आधार पर करते हैं। किसी समूह के गुणों के आधार पर, जैसे कि क्लास है तो क्लास के में जो बच्चे हैं उनका क्या गुण हुआ, लड़का लड़की, ये क्या हुआ, गुण हुआ उनका, तो उसके आधार पर हमने ये मापन किया। तथा प्राप्त मानों या संकेतों में से कोई भी गतिशील संक्रिया, मतलब जोड़ घटा गुणा भाग हम इनमें नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें हम अंकों का प्रयोग नहीं करते, यानी कि इसमें गणितीय जो है हम संबंध नहीं बना सकते, तो इसलिए इसमें जोड़ घटा गुणा भाग नहीं होता। तो इसमें एग्जाम में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि कौन से मापन में जो है, कौन मापन के कौन सा स्तर में जो है हम जोड़ घटा गुणा भाग नहीं कर सकते, और इसमें जो है हम जो है परम शून्य का जो है इसमें प्रयोग नहीं होता, यानी परम शून्य का इसमें अभाव होता है। तो इसकी विशेषताएं हैं ये। इसके अलावा गुणों के आधार पर मात के आधार पर मात्रा विभिन्न समूहों या उपसमूहों की रचना की जा सकती है। मतलब कि इनके जैसे कि हमने ऊपर चर्चा की है कि गुणों के आधार पर हम जो है किसी समूह के को या उपसमूह की रचना करते हैं, उनको जो है हम उनके गुण और समूह के नाम से जो है संबोधित करते हैं, यानी नाम दे दिया जाता है। मान लीजिए कुछ लोग हैं किसी गांव, मतलब किसी जगह पर इस इकट्ठे हुए, यानी किसी सेमिनार में कुछ लोग इकट्ठे हुए, उस उन लोगों में दो कैटेगरी के लोग हो सकते हैं। एक आपके हो गए शहरी, एक हो गए आपके शहरी और एक हो गए आपके ग्रामीण। तो हमने दो समूह बना दिए उन लोगों के कि भाई शहरी लोग एक तरफ खड़े हो जाएंगे और ग्रामीण लोग एक तरफ खड़े हो जाएंगे। तो वो क्या हुआ, वहां पर हमने जब उनका मापन किया कि शहरी लोग कितने हैं और ग्रामीण लोग कितने हैं, उन्हें अलग अलग डिवाइड कर दिया, तो वो क्या हुआ, आपका नामित मापन हुआ। दोनों को उनके गुणों के आधार पर हमने बांट दिया और उन गुणों के आधार पर जो है उन समूहों को जब हमने बांट दिया, उनके नाम रख दिए शहरी और ग्रामीण, यानी कि नाम हमने नाम दे दिया। यहाँ पर कहीं पर कुछ स्टूडेंट हैं, यानी कोई विद्यार्थी हैं किसी स्कूल में, तो विद्यार्थियों को हमने क्या करा, विद्यार्थी हैं कुछ, तो उन विद्यार्थियों को उनकी जो है पढ़ाई के हिसाब से बांट दिया कि कला कला के विद्यार्थी एक तरफ कर दिए, हमने वाणिज्य के विद्यार्थी एक तरफ कर दिए, विज्ञान के विद्यार्थी एक तरफ कर दिए। तो इन लोगों के हमने ग्रुप बांट दिए किस आधार पर, इनके गुणों के आधार पर। और गुणों के आधार पर उनके ग्रुप बांटने के बाद हमने क्या किया, इनके नाम दे दिए कि ये कला का ग्रुप है, ये विज्ञान का ग्रुप है, ये वाणिज्य का ग्रुप है। तो जहां पर हम किसी ग्रुप को नाम देते हैं वो होता है हमारा नामित मापन। इसमें जो है आपका गुणा भाग घटा जोड़ का प्रयोग नहीं किया जाता। इसके अलावा इसमें परम शून्य का अभाव होता है और ये जो है मापन स्तर का जो है सबसे निम्न स्तर होता है, सबसे निम्न स्तर और सबसे जो है इसे जो है घटिया स्तर माना जाता है मापन का। इसके अलावा आपका होता है क्रमित मापन, इसे इंग्लिश में बोलते हैं हम ऑर्डिनल मेजरमेंट। इसमें क्या होता है कि हम जो कोई जब हम मापन करते हैं तो मापन गुणों की मात्रा के आकार पर आधारित होता है, जिस पर विभिन्न श्रेणी या उपश्रेणी समूह एक निश्चित क्रम में वर्गों को कोई नाम या प्रतीक प्रदान कर दिया जाता है, जैसे योग्यता के आधार पर, योग्यता के आधार पर श्रेष्ठ, औसत, कमजोर, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, फेल जो है क्रमित मापनी के नाम से ही इसमें जो है हम दर्शाते हैं। और जो है नामित मापन के अनुसार ये भी एक जो है मापन हमारा गुणात्मक मापन होता है, यानी कि हम किसी समूह के गुणों का, गुणों को जो है गुणों के आधार पर उस उस समूह का हम विभाजन करते हैं और उस विभाजन के आधार पर हम जो है एक रैंकिंग सिस्टम लागू कर देते हैं। इस इस मापन को हम समझने के लिए हम रैंकिंग सिस्टम को देख सकते हैं। किसी कक्षा में मान लीजिए कुछ बच्चे हैं और उन बच्चों की कोई परीक्षा हुई, उस परीक्षा के आधार पर उन्होंने इस बच्चों ने पाए कि एक बच्चे ने पाए बयासी, दूसरे ने पाए पिछहत्तर, तीसरे ने पाए साठ और चौथे ने पाए मान लीजिए पैंतीस। तो इनका हमने एक क्रम निश्चित करे, जो सबसे ज़्यादा नंबर लाता है वो नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। तो ये क्या हो, क्रमिक मापन हुआ, यानी क्रमिक मापन में जो नंबर एक पर होगा उसे नंबर, जो सबसे ज़्यादा नंबर लाएगा उसे नंबर एक, उसके बाद नंबर दो देंगे, नंबर तीन, नंबर चार। इस क्रमिक मापन में एक जो है एक विशेषता पाई जाती है कि इसमें जो है दूरी समान नहीं होती। दूरी समान ना होने का मतलब यानी दूरी समान नहीं होती, दूरी समान ना होने का मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए किसी बालक के जो फर्स्ट नंबर पर आया उसके नंबर बयासी है, तो बयासी से पिछहत्तर तक की जो दूरी हुई वो कितनी हुई, सात। और यहाँ से पिछहत्तर दूसरा स्थान से तीसरे स्थान पर बच्चे की दूरी कितनी हुई, पाँच। और साठ से पैंतीस के बीच में हुई पच्चीस। मतलब कि यहाँ पर कोई निश्चित नहीं होता कि पहले नंबर से दूसरे नंबर पर जो बच्चा रहेगा तो उसके नंबरों में या दूरी में जो है कोई समानता होगी। वो हो सकता है कि बराबर भी हो सकते हैं, कम भी हो सकते हैं और ज़्यादा भी होते हैं, मतलब कम होंगे, ज़्यादा होने कोई मतलब नहीं। तो यहाँ पर जो दूरी समान नहीं होती, इनके बीच की जो दूरी है समान नहीं होती, तो ये इसकी एक विशेष विशेषता है। तो इसमें सीधा हिसाब होता है कि जो बच्चा इसमें जो है बच्चों का जो कोई बच्चे हैं या कोई समूह है तो उनका जो हम उनकी योग्यताओं के अनुसार, उनके गुणों के अनुसार जो है उनको हम एक क्रम दे देते हैं। जो सबसे ज़्यादा योग्य व्यक्ति होता है उसे नंबर एक पे, नंबर दो पे जो कम योग्य व्यक्ति, उससे कम योग्य व्यक्ति नंबर तीन पे, चार पे, पाँच पे, छः पे, जैसे कक्षा में हम जो है रिजल्ट के बाद घोषित करते हैं कि नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन। या इसके अलावा कोई उनकी बुद्धि लब्धि या उनके कोई और गुण नापे जाते हैं तो श्रेष्ठ, औसत और कमजोर हम इन वर्गों में ना बांट सकते हैं, यानी एक क्रम निर्धारित कर देते हैं, तो सब बोलते हैं क्रमित मापन। इसके अलावा हमारा अगला मापन आता है आंतरिक मापन या इंटरवेल मेजरमेंट। आंतरिक मापन इसे हिंदी में दूसरा इसका नाम है अंतराल मापन। तो इसमें क्या होता है कि यह मापन गुणों की मात्रा पर आधारित तो होता है। जैसे कि हम पिछले दो मापनों को हम पढ़ चुके हैं तो वो भी गुणों के आधार पर ही थे और ये भी गुणों के आधार पर होता है। यानी कि किसी भी समूह के जो गुण हैं, वहाँ के व्यक्ति या घटना उसके गुणों के आधार पर ही हम इस मापन को करते हैं। तो ये भी जो है आंतरिक मापन भी जो है गुणों के आधार पर ही जो है आधारित होता है। गुणों की मात्रा का इस प्रकार श्रेणीबद्ध किया जाता है कि प्रत्येक उपश्रेणी में अंतर समान हो, यानी प्रत्येक जो हमने जो श्रेणियां बनाई हैं उनका अंतर जो समान हो। जैसे शैक्षिक, सामाजिक तथा मनोवैज्ञानिक चरों पर आंतरिक पैमाने पर ही किया जाता है। इन इकाइयों में शून्य का अर्थ परम शून्य या पूर्ण गुण विहीन नहीं होता, यानी कि यहाँ पर जो है शून्य होता है लेकिन परम शून्य तो नहीं होता, एक यथेष्ट शून्य का यहाँ पर देखने को मिलता है। आंतरिक मापन में प्राप्त अंकों के साथ जोड़ घटा तो संभव है लेकिन गुणा और भाग संभव नहीं है। यानी कि पिछले मापनों में हमने देखा जोड़ घटा गुणा भाग गणित की कोई भी क्रिया हम नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर जोड़ घटा गुणा भाग कर सकते हैं। इसके अलावा जो है जोड़ घटा कर सकते हैं, गुणा और भाग हम नहीं कर सकते। अंतराल मापने को समझने के लिए यहाँ पर एक टेबल देखते हैं। जैसे कि ये टेबल, यहाँ पर हमने एक टेबल बनाई है, तो यहाँ पर क्या हुआ कि हमने कुछ श्रेणियाँ बना दी, ए बी सी डी श्रेणी बना दी हमने ये। तो ये श्रेणी हमने बना दी यहाँ पर। तो इन श्रेणी में क्या होता है कि जैसे कि ए श्रेणी है तो ए श्रेणी में क्या होगा, सौ से अस्सी नंबर लाने वाले बच्चे होंगे। बी श्रेणी में क्या होगा आपका, अस्सी से साठ नंबर लाने वाले बच्चे होंगे। और सी श्रेणी में क्या होगा आपका, साठ से चालीस वाले होंगे। और डी श्रेणी में क्या होगा, चालीस से बीस। और ई श्रेणी में क्या होगा, बीस से जो है दस। यानी कि एक वर्ग अंतराल हमने बना लिया। तो इसमें हम एक बात नोट करने वाली है, जैसे हमने पाया था कि उप श्रेणियों में तो हमने बांट लिया कि ए वाले जो कैटेगरी के बच्चे हैं वो सौ से अस्सी होंगे, लेकिन सौ से अस्सी के बीच में जो है बी सी जो है बीस का जो है अंतर है। यहाँ पर बी श्रेणी की जो हमने उप श्रेणी बनाई है उसमें अस्सी से साठ है, लेकिन यहाँ भी अंतर बीस का है। और साठ से चालीस की जो उप श्रेणी है यहाँ पर बीस का अंतर है, और चालीस का जो बीस से है वो बीस का अंतर है। और बीस से जो यहाँ पर ये जो है यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ जीरो से बीस है तो यहाँ भी बीस का अंतर होगा। तो यहाँ पर देखा कि हमने जो ग्रुप बनाए, यहाँ पर जो उपश्रेणी बनाई, ए के लिए हमने जो बनाया सौ से अस्सी बनाया, बी के लिए जो बनाया हमने अस्सी से साठ बनाया, सी के लिए चालीस से साठ बनाया, डी के लिए चालीस से बीस बनाया और ई के लिए हमने बीस से जीरो बनाया। तो यहाँ पर देखा कि हमने सभी में जो है जो श्रेणी है तो उनका जो अंतर है तो उसमें वो अंतर जो है समान है। यहाँ भी बीस है, यहाँ भी बीस है, यहाँ भी बीस है, यहाँ भी बीस है और यहाँ भी बीस है। तो यहाँ पर जो है दूरी जो है हमारी फिक्स है। मान लीजिए कि वह हमारा अभी जो था क्रमिक मापन में दूरी फिक्स नहीं थी कि यहाँ से यहाँ तक जो बच्चे हमारे आ, काम कर रहे थे, मान लीजिए हमने एक वर्ग अंतराल बनाया कि पहला हमारा जो हमारा पाँच है, दूसरा पॉइंट हमारा दस है और यहाँ पर जो है अगला जो है हमारा पंद्रह है, इस तरीके से बीस है।
तो ये जो है समय जो है अंतराल फिक्स है, यहाँ पर पाँच पाँच पाँच। तो इस तरीके के जो हम जो मापनी बनाते हैं तो यहाँ पर जो है वर्ग अंतराल फिक्स होता है, दूरी फिक्स होती है और इसी को जो है आंतरिक मापन कहा जाता है। और इस मापन में जो है क्या होता है कि किसी भी बच्चे का जो है हम एक एब्सोल्यूट जो जो है मान हम ज़ीरो से नहीं निकाल सकते, तो इसमें भी कुछ कमियां होती है, इसलिए इसे मापन का जो है तीसरे स्तर पर रखा जाता है। इसके अलावा जो आपका आता है अगला मापन, जो सबसे टॉप मोस्ट मापन होता है, जो सबसे ऊपर मापन रखा जाता है, इस इस मापन को बोलते हैं हम अनुपातिक मापन। इस इसे इंग्लिश में बोलते हैं रेशियो मेजरमेंट। और रेशियो मेजरमेंट आपका होता है, यह सर्वाधिक पारमार्जिक मापन है, यानी सबसे बेस्ट मापन है। इसके इसमें जो मापन की जो हम माप की करते हैं तो उसमें एरर आने के बहुत कम चांसेस होते हैं। अनुपातिक मापन में प्राप्त मापों की अनुपातिक तुल्यता यह मापन परिणामों का अनुपात के रूप में व्यक्त करते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, दो व्यक्ति हैं, दो व्यक्तियों की जो हम आपस में तुलना करते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति राम है, एक व्यक्ति आपका श्याम है, और राम के अंक हैं चालीस और श्याम के अंक हैं बीस। तो यहाँ पर हम राम की तुलना श्याम से करेंगे कि राम की तुलना में श्याम के अंक जो है कितने हैं या कितने, उनका अनुपात कितना है। तो यहाँ पर देखेंगे कि राम की तुलना में श्याम के अंक कितने हुए, यानी श्याम के अंक आधे हुए, या यहाँ पर देखेंगे श्याम के अंक राम की तुलना में कितने हैं तो दुगने हुए, दो गुने हुए। तो इस तरीके से जहाँ भी हम अनु, अनु जो व्यक्तियों के बीच के जो गुण हैं, जो उनके जो विशेषताएं हैं, उनके जो गुण और विशेषताओं की दो व्यक्तियों के बीच में जब हम तुलना करते हैं, उन तुलनाओं का जो है आपस में हम देखते हैं कि कितना किससे कौन कितना अधिक है, कौन कितना कम है, तो वो क्या होता है आपका अनुपातिक मापन होता है। यहाँ इसकी जो सबसे मुख्य विशेषता होती है, इसमें परम शून्य पाया जाता है। इसमें प्राप्त परिणामों को हम जोड़, घटा, गुणा, भाग, मतलब सारी जो गणितीय संक्रियाएं हैं वो हम कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो ये सबसे टॉप मोस्ट मापन है, यानी सबसे उच्च स्तरीय है, ये उच्च स्तर का होता है। और इसमें जो हम गणितीय काम सब कर सकते हैं, हम जो भी गणित की क्रियाएं हैं, जोड़, घटा, गुणा, भाग सब कर सकते हैं। और इसमें जो है परम शून्य या शून्य या आपका जो है शून्य का जो है बहुत प्रभाव होता है। तो यहाँ पर परम शून्य उपलब्ध होता है। तो ये चार प्रकार के हमारे मापन के स्तर होते हैं। इन चारों प्रकार के मापन के स्तर से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन इसमें क्वेश्चन कैसा बनता है कि सब प्रश्न डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि मापन के जो स्तर हैं वो किसने दिए हैं, तो वो यहाँ पर स्टेनले स्मिथ स्टेबेंस ने दिए हैं। उन्होंने कब दिए थे ये? 1946 में दिए थे। किस लेख में दिए थे? On the theory of scale of measurement. मापन के स्तर कितने होते हैं? चार होते हैं। मापन के जो चार स्तर होते हैं, आपका पहला स्तर होता है नामित मापन, जिसे नॉमिनल मेजरमेंट बोलते हैं। और नॉमिनल मेजरमेंट में क्या होता है, हम नाम, संकेत और चिन्ह, इनके आधार पर हम जो है किसी ग्रुप को हम बांट देते हैं। मान लीजिए बच्चे हैं, एक कक्षा में एक कक्षा है, उसके बच्चों को हमने बांट दिया बालक और बालिका।
तो ये क्या हुआ कि हमने उनके गुणों का, यानी उनके जो गुण है, एक गुणों के आधार पर हमने बांट दिया कि इसमें इसमें जो बच्चे थे, जो जो टोटल विद्यार्थी थे, उनके कुछ बा, बालकों के गुण हैं बालिकाओं वाले और कुछ के हैं गुण बालकों वाले। तो उन गुणों के आधार पर बांट दिया, उन ग्रुपों का नाम रख दिया, ये बाल, ये बालक, बालकों का ग्रुप है, ये बालिकाओं का ग्रुप है, यानी लड़कियों का ग्रुप है, ये लड़कों का ग्रुप है। जहाँ भी हम जब उनके गुणों के आधार पर हम बांटते हैं तो ऐसे ग्रुप में नाम दे दिया जाता है। तो जब नाम दे देते हैं तो वो नामित मापन होता है। और जो नामित, ये जो नामित मापन है ये सबसे निम्न स्तर का मापन लेवल माना जाता है, निम्न स्तरीय होता है सबसे ये। इसके बाद जो आता है आपका क्रमिक मापन हो जाता है। किसी भी कक्षा में हम किसी भी ग्रुप को जो है हम क्रम में डाल देते हैं उनके गुणों के आधार पर, जो सबसे श्रेष्ठ है उसे नंबर एक, जो कम है उसे नंबर दो, उसके उससे कम है नंबर तीन, नंबर चार, इस तरीके से हम जो है उन्हें हम एक क्रम में जो है एक ऑर्डर में लगा देते हैं, यानी रैंकिंग सिस्टम में लगा देते हैं, रैंक दे देते हैं। यानी जहाँ भी रैंकिंग सिस्टम होगा तो वो क्या होगा आपका एक तरीके से आपका क्रमिक मापन होगा। इसमें दूरी निश्चित नहीं होती। नंबर एक पाने वाला जो बच्चा हो सकता है वो बयासी नंबर का हो सकता है, नंबर दो वाला हो सकता है बावन नंबर का हो सकता है, अगला जो हो सकता है इक्यावन, या उससे नीचे चौथे नंबर का जो होता है चालीस नंबर भी हो सकता है। यानी कि इनके बीच जो है दूरी निश्चित नहीं होती। बयासी से बावन की दूरी अलग होगी, बावन से इक्यावन की दूरी अलग होगी और इक्यावन से चालीस की दूरी अलग होगी। यहाँ पर दूरी निश्चित नहीं होती। इसके अलावा आपका आता है आंतरिक मापन। आंतरिक मापन जो आपका इंटरवल मेजरमेंट होता है, तो इसमें क्या होता है कि हम एक जो पूरा आपका ग्रुप होता है तो उसे एक सब ग्रुप में बांट लेते हैं। मान लीजिए सौ बच्चों का एक सौ अंकों की परीक्षा है तो सौ अंकों की परीक्षा को हमने क्या किया, ग्रुप में बांट लिया। जी मान लीजिए हमने दस से बीस तक का एक ग्रुप बना लिया जिसे ए नाम, जिसे ई नाम दे दिया। इसके बाद हमने जो है बीस से चालीस, चालीस से अस्सी और सॉरी चालीस से साठ और साठ से अस्सी और अस्सी से सौ, तो इस तरीके से हमने ग्रुप बना लिया। इसे E A B C D E, इस तरीके से ग्रुप में हमने सब कैटेगरी में बांट लिया। तो इसमें क्या होगा कि जो जीरो से दो नंबर तक लाएंगे, यानी जीरो से बीस नंबर तक लाएंगे वो ई कैटेगरी का होगा, और इसमें जो है अस्सी से सौ नंबर के बीच में लाने वाला ए कैटेगरी का। लेकिन इसमें एब्सोल्युटली माप नहीं कर सकते क्योंकि इसमें जीरो का मान स्पष्ट नहीं होता। मान लीजिए बीस से चालीस से उन्नीस नंबर लाने वाला भी जो है डी कैटेगरी होगा और उनतालीस नंबर लाने वाला भी डी कैटेगरी का होगा, इसलिए इसे भी जो है एक्यूरेट नहीं माना जाता। तो उसके बाद जो आता है आपका नंबर जो टॉप मोड जो उच्च स्तरीय होता है, सबसे उच्च स्तरीय जो स्तरीय जो वो होता है आपका मेजरमेंट, वो होता है आपका अनुपातिक मापन। इसमें क्या होता है, जीरो का मान जो है हमें दिया होता है, हमें ज्ञात होता है कि हमें जीरो से नापते हैं हर चीज़ को, हम जीरो से जो है हम तुलना करते हैं उसकी, जीरो से हम तुलना करते हैं, जीरो से इधर भी और जीरो से इधर भी, दोनों तरफ हम उसकी तुलना कर सकते हैं। इसके अलावा जो है दो व्यक्तियों के जो गुण हैं उनकी तुलना आपस में की जाती है, तो ये जो है उच्च स्तरीय माना जाता है सबसे। इसमें जो परीक्षा में जो है यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं कि मापन का स्तर का जो निम्नतम स्तर है वो कौन सा होता है? तो वो होता है आपका नामित मापन यानी नॉमिनल मेजरमेंट, और जो सबसे उच्च स्तरीय मापन होता है वो होता है अनुपातिक मापन। इस मापन में हम गणितीय जोड़ घटा गुणा भाग का प्रयोग कर सकते हैं, तो वो है आपका अनुपातिक मापन। और जो नाम दिया दिया जाता है किसी को ग्रुप को, तो वो कौन सा होता है? नाम के आधार पर नामित मापन होता है, जिसमें रैंक दी जाती है वो क्रमित मापन होता है, आंतरिक मापन होता है। और जो सारे ही जो हैं ये गुणों के आधार पर मापनों के स्तर किए जाते हैं। इसके अलावा जो आपका आता है, अगला आता है आपके मापन के प्रकार यानी शैक्षिक मापन के प्रकार। हम यहाँ पर शैक्षिक मापन के प्रकार आज की क्लास में चरों के आधार पर करेंगे, यानी चरों के आधार पर शैक्षिक मापन के हम प्रकार देख, प्रकार देखेंगे। चर जो हमारे दो प्रकार के होते हैं, गुणात्मक चर और मात्रात्मक चर। हमने पिछली कक्षा पढ़ा था गुणात्मक चर जो गुणों के आधार पर चर गुण पाए जाते हैं, और मात्रात्मक यानी संख्या के आधार पर। मात्रात्मक दो प्रकार के होते हैं, ये हम पिछली कक्षा में डिस्कस कर, कर चुके हैं। तो गुणात्मक और मात्रात्मक चर दो प्रकार के चरों के आधार पर जो शैक्षिक मापन है दो प्रकार का हुआ। पहला आपका हुआ गुणात्मक मापन, इसका प्रकार देखते हैं। किसी वस्तु, व्यक्ति या किसी क्रिया के गुणों को केवल देखा जाए, समझा जाए, यानी किसी की व्यक्ति को हमने देखकर उसके गुणों को देखा और उसे समझ लिया और वहां पर हम अंक नहीं दे पा देते उस मापन में, तो वो क्या होता है आपका गुणात्मक मापन होता है। जैसे उदाहरण के लिए मनुष्य का व्यवहार, उसकी जाति, उसका रंग, उसका धर्म, उसका लिंग। मान लीजिए किसी व्यक्ति को हमने देखा उसका रंग काला है, गोरा है, तो हम उसके रंग को हम नंबर नहीं दे सकते, केवल हम उसे देख सकते हैं, उसे समझ सकते हैं कि ये ज़्यादा है गोरा है, ज़्यादा काला है, ये किस तरीके का काला है। तो इस तरीके से हम उसके व्यवहार को, अच्छा व्यवहार है, गलत व्यवहार है, तो यहाँ हम अंक नहीं दे सकते, केवल उसे देख सकते हैं, उसे समझ सकते हैं। तो वो क्या हुआ आपका गुणात्मक मापन हुआ। आपका मात्रात्मक मापन क्या होता है? मनुष्य के गुण ऐसे होते हैं जिन्हें परिणाम के आधार पर मापा जाता है, यानी कि जिन्हें हम माप सकते हैं। किसी वस्तु, मनुष्य अथवा क्रिया के गुणों के परिणाम के आधार पर उसका मापन करना मात्रात्मक मापन के में गुणों को इकाई अंकों में हम जो है लिख सकते हैं। यानी किसी व्यक्ति के जो गुण हैं उनको हम जब हम अंकों में लिख सकते हैं तो वो क्या हुआ आपका मात्रात्मक मापन हुआ। जैसे किसी व्यक्ति की विशेषता है लंबाई, लंबाई को हम अंक में लिख सकते हैं कि ये पाँच फीट है या छः फीट है। किसी का भार साठ किलो है या सत्तर किलो है। एक स्थान की दूरी यानी पाँच मीटर, पाँच किलोमीटर है या दस किलोमीटर है। इस तरीके से हम जो है जिन चीज़ों को हम, जिन गुणों को हम मात्रा में लिख सकते हैं वो मात्रात्मक मापन होता है। जिन्हें हम देख सकते हैं, केवल समझ सकते हैं जिनके गुणों को, तो वो गुणात्मक मापन होता है। तो आज की कक्षा में हमने जो है मापन के प्रकार समझने की कोशिश की, स्तर समझने की कोशिश की। स्तर से हमेशा कहीं ना कहीं किसी न किसी TET, C TET, UP TET, DElEd, BEd, super TET में जो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो मापन के ये जो चार स्तर हैं इन्हें आप जो है सही से याद कीजिए। आपका यहाँ से एक नंबर हंड्रेड वन परसेंट पक्का होगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।